हेलो गाइस, मेरे किचन में आपका स्वागत है। तो मैं हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। आज मैं बनाने जा रही हूँ फ्रूट्स रायता। रायते तो अनेकों प्रकार के बनते हैं, जैसे कि बूंदी का रायता, लौकी का रायता, आलू का रायता, मखाने का रायता जैसे अनेकों प्रकार के रायते बनते हैं। पर ये रायता उन रायतों से थोड़ा अलग है, इसे बनाने का तरीका भी थोड़ा अलग है। तो चलिए रायता बनाने के लिए सामग्री देख लेते हैं। एक कटोरी से थोड़ा कम हमने दही लिया है, एक चम्मच बूरा, आधा कप दूध, छः सात सफ़ेद इलायची, आठ दस काली मिर्च, थोड़ा नमक, आठ दस पुदीने के पत्ते। और फलों में एक आम और एक केला, इन दोनों को हम छील कर काट लेंगे। रायता बनाने के लिए हमने एक बर्तन ले लिया है और हम इसमें दही डाल लेंगे। हमने दही डाल लिया है। अब हम इसे चम्मच से चलाते हुए फेंट लेंगे। हमने दही को अच्छे से फेंट लिया है। अब हम इसमें दूध डालकर मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, हमने दूध को भी अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें बूरा डाल देंगे और इसे भी मिक्स कर देंगे। तो देखिए, हमारी बूरा अच्छे से मिक्स हो गई है। तो अब हम इसमें एक एक करके कटे हुए फलों को डाल लेंगे। हमने केले डाल दिए हैं। अब हम इसमें आम डालेंगे। हमने काली मिर्च और इलायची को कूट लिया है। कुटी काली मिर्च और इलायची और साथ में थोड़ा नमक, ये भी हम डालकर इसमें मिक्स कर लेंगे। हमने सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें पुदीने की पत्तियों को तोड़कर डाल देंगे और इन्हें भी मिक्स कर देंगे। तो देखिए, हमारा रायता बनकर रेडी हो गया है। अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो देखिए, हमने रायते को कटोरी में सर्व कर लिया है। हमने गार्निश के लिए थोड़ी किशमिश ली है।
हम अपने रायते को किशमिश और पुदीने की पत्तियों से गार्निश कर देंगे। इस रायते में आप अपने मनपसंद के फलों का इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने गार्निश के लिए किशमिश का इस्तेमाल किया है। आप अनार के दानों का इस्तेमाल कर सकते हैं। हमारे सिटी में कोरोना के मरीजों की संख्या बढ़ रही है, इसलिए सामान लेने को बाहर जाने से डर लगता है। मेरे पास जो फल थे मैंने उन्हीं का इस्तेमाल किया है। अगर आपके पास काला नमक हो तो आप उसका इस्तेमाल करें, उससे रायते का टेस्ट बढ़ जाता है। अगर आपको हमारी ये फ्रूट रायते की रेसिपी अच्छी लगी हो तो हमारी रेसिपी को LIKE करें, SHARE करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। जय हिंद, जय भारत।